स्मार्ट सीटी में वो प्राधों पर लगाम लगाने और बदमाशों को जल्द काबू करने के लिए पूलिस ने जीले में 300 CCTV कैमरे लगाने की योजना शुरू की है इसको लेकर S.P. ने खाका तयार कर लिया है जीले में 17 पूलिस थाने हैं परतेइक थाना शेत्र में 300-300 CCTV लगाने का लक्षे रखा गया है इसको लेकर पूलिस लोगों को जागरूप करने का अभियान चलाएगी साथ ही शहर और कस्बों की समाजिक और वेपारिक संस्थाओं के साथ मिलकर कैमरे लगवाएगी कैमरे लगवाने का कारे इसी महां इंदर से शुरू होगा और धीरे धीरे सबी जगहों पर शुरू किया जाएगा इस पूरे प्रोजेक्ट को लेकर 6 महां का समय रखा गया है जीले में फिलहाल 17 थाने हैं इसमें 2 महिलाओं के और एक हाईवे थाना है परतेक थाने के हिसाब से 300 कैमरे लगाने काई है संख्या 10,000 के पार हो जाएगी क्योंकि इस समय जीले में 6,021 नीजी और सरकारी CCTV कैमरे हैं पुलिस को उमीद है कि ऐसा होने के बाद कोई भी अपराधी वारदात को अंजाम देने के बाद फरार नहीं हो पाएगा और जल्द काबू कर लिया जाएगा सिटी में 320 CCTV कैमरे और लगाए जाएंगे फिलहाल नगर निगम शेतर में 26 जगया हैं उपर 139 CCTV कैमरे लगे हैं इनकी मदद से पुलिस अपराधी तक पहुंचती है जो कैमरे की बात है कि अभी हमारे 6000 के आसपास हमने सर्वे कराया है पूरे जिले में 6000 के आसपास कैमरे जिसके अंदर कुछ सरकारी बिल्डिंग्स है कुछ प्राइवेट जो रेजिदेंट वेलफर एस्सोसेशन हैं या वेपार मंडल है या जो प्राइवेट आफिसेज है इसके लावा कुछ कैमरे हैं जो कॉर्परेशन या मुनसिपल कमीटी ने लगवाए है 6021 कैमरे का सर्वे जो हमाने पिछे किया था आये थे अब हमने ये टार्गेट बनाया है पब्लिक पार्टिसिपरेशन के साथ और मुनसिपल कॉर्परेशन और मुनसिपल कमीटी को भी साथ लेके पंचायतों को साथ लेके जो रेजिडेंट वेलफिर एससेशन को साथ लेके मार्केट एससेशन को साथ लेके और जितने बैंकिंग इंसिटूशन हैं या स्कूल्स हैं हैं तो हमने 3300 कैमरे इस 15 अगस्त तक लगवाने का एक लक्षे बनाया है कि कि बहुत जादा इसका फैदा है मनलब इसमें कम से कम मैन पार यूज़ करके हम बहुत जादा इसमें रिजल्ट ले सकते हैं आप सभी के सामने हैं हमारे हाई प्रॉफाइल और बहुत सारे केसिस सी अब हर थाना शेत्र में टार्गेट दिया गया है कि कम से कम 300 कैमरे वो लगवा है अब प्रेस्ट एक पर जारी करवा है अब ठीक है ऐसे मोटन पर देखी लिए ऐसे चोज़ के नाम बाल दे ना तिमें को ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकोन को दबाए